नमस्ते फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके सामने holi diy decoration idea share करने जा रही हूँ, जो कि घर की पड़ी हुई चीजों से ही हम diy एंड ऑर्गेनाइजर बनाएंगे। क्योंकि मेरी diy जो है बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम पैसे में हमेशा बनती आती है। तो मैं सोची चलो इस बार होली में भी कुछ ऐसी चीजों से जो बनाए जो कि हर किसी के घर में अवेलेबल होती है। तो चलिए चलते हैं। इसके लिए मैंने लिए है मिठाई के डब्बे, और मिठाई के डब्बे का दो पार्ट में मैंने एक पार्ट का यूज किया और दूसरे कार्डबोर्ड में इस तरह से कट करके मिठाई के डब्बे में इस तरह से साइड साइड से पतली पतली मैंने कार्डबोर्ड कट करके गम लगाकर चिपका दूंगी, ताकि जो ये मिठाई का डब्बा है थोड़ा थिकनेस हो जाए, थोड़ा सा मोटा हो जाए, तो ये मजबूत हो जाएगा। और मैंने ली है एक कपड़े, और कपड़े को भी इस तरह से हॉट गन ग्लू लगा करके चिपका दी है। और चिपकाने के बाद मैंने कुछ ली है यहाँ पर आइसक्रीम स्टिक, और आइसक्रीम स्टिक को इस तरह से भी गम लगाकर चिपका दूंगी चारों साइड से। तो ये देखिए कम समय में और कम पैसे में इस तरह से diy आप बना करके अपने घर को इस तरह से अभी होली में डेकोरेट कर सकते हैं। तो मैंने कुछ कलरफुल आइसक्रीम स्टिक भी लिए हैं और इस तरह से कट करके यहाँ पर तीनों साइड साइड से इस तरह से मैंने लगा दी है। कॉर्नर में भी डबल आइसक्रीम स्टिक लगाए हैं कट करके, और कुछ यहाँ पर मैंने ली है लेसेस। लेसेस यहाँ पर लगाने से क्या होता है, कोई भी ऑर्गेनाइजर या diy बना तो उसकी खूबसूरती और बढ़ जाती है। तो मैंने यहाँ पर लेसेस लगा दी है और नीचे साइड में भी मैंने देखा कि यहाँ पे कुछ अच्छा सा नहीं लग रहा था, तो मैंने फिर से एक कलरफुल यहाँ पर इस तरह से कलर में मैंने लेस लगा दिया। बहुत ही प्यारा सा बन के रेडी हो गया मेरी ट्रे। तो ट्रे बन गई है, तो उसमें रखने के लिए कुछ चाहिए। तो यहाँ पर मैंने ली है कॉफी कप, तो यहाँ पे पानी वाले कप भी आप ले सकते हैं। तो इसमें मैंने कुछ कलर कर दी है और कुछ मैंने फाइव कप मैंने कलर की है अलग अलग कलर में। आपके पास जो जो कलर अवेलेबल है, अगर आप बनाने में इंटरेस्टेड हो तो आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने फाइव कप को इस तरह से कलर करके इसको ड्राई होने के लिए रख दिया था। और यहाँ पर अब क्या करूंगी, कप का जो ऊपर सन पर्सन मैंने व्हाइट वाले जो छोड़े थे उसमें मैंने कलर नहीं किए थे, उसको कट कर लूंगी। कट करने के बाद यहाँ देखिए इस तरह से दोनों साइड से इसको हॉट गन ग्लू लगाकर चिपका दूंगी। चिपकाने के बाद ये इतने प्यारे लग रहे थे, छोटू सा बाल्टी ये बन जाएगा। तो होली है तो कलरफुल चीजों से कहते हैं ना रंगों में रंग जाते हैं, तो बहुत ही प्यारा लगता है जितने कलरफुल चीजों से आप diy बनाओ या ऑर्गेनाइजर बनाओ। तो यहाँ पर मैंने इसको चिपका करके कुछ लेस लगा दी भी है और लेस लगाने के बाद ये बनके मेरा रेडी हो गया है छोटू छोटू सा बाल्टी। और इसका मैं देखो क्या यूज करने वाली हूँ, तो ये बहुत ही प्यारे लगते हैं, अगर आप भी बनाना चाहेंगे तो बना सकते हैं। तो ये देखिए ट्रे में मैंने भर दी है कुछ कलरफुल यहाँ पर आ, कलर्स यहाँ पर कितने प्यारे लग रहे हैं। इस ट्रे को आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं, जरूरी नहीं है कि होली में ही यूज करेंगे। और इस बाल्टी में आप जरूरी नहीं है कलर ही रख सकते हैं, आप ड्राई फ्रूट्स भी रख सकते हैं। बहुत तरीके से इस बाल्टी को यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट diy के लिए मैंने यहाँ पर बटर वाले जो पेपर होते हैं उसके अंदर का जो बॉक्स होता है उसको मैंने कट करके लिया है और यहाँ पर ग्लिटर वाली जो पेपर होती है वो मैंने उसमें चिपका दी है। और यहाँ बॉटल की जो कैप होती है वो मैंने कैप में ये ग्लिटर वाली जो पेपर है वो लगा दिया और यहाँ पर मैंने सर्कल शेप में इस तरह से ग्लिटर वाले पेपर लिए हैं, उसको इस तरह से कट करके इस तरह से मैंने चिपका दिया।
आप सब
आपको ये बता दूं कि ये बन रही है पिचकारी, रियल वाली पिचकारी नहीं भाई, ये डेकोरेशन के पर्पज से मैंने होली में कुछ diy इस तरह से कलरफुल चीजें बनाओ तो घर भी सुंदर लगता है, आपके फैमिली मेंबर जो भी आएंगे देख के तारीफ करेंगे।
तो
ऐसे कैप में भी इस तरह से ग्लू गन लगा करके स्टिक को चिपका दिया है। थोड़ी देर के बाद ये ड्राई हो गई और बन के मेरी रेडी हो गई पिचकारी। पिचकारी के लिए चाहिए एक बकेट भी, तो मैंने एक अलग से माल्टी में इस तरह से पेंट करके और स्टोन वाली स्टिकर लगा दी थी और इसके अंदर डाल दी है पिचकारी। तो ये देखिए diy कितना प्यारा लग रहा है। इस तरह से आप रख दे अपने प्लेट में कलरफुल कलर्स के साथ, देखने में भी काफी सुंदर सा लगता है ये diy।
और देख।
तो नेक्स्ट diy के लिए मैंने यहाँ पर लिए है रेड कलर का रिबन, जो कि हर घर में मुझे लगता है अवेलेबल रहते होंगे। तो यहाँ पर देखिए रिबन को यहाँ पे क्रॉस में इस तरह से करके मैंने चिपका दी है और रिबन के ऊपर मैंने गम लगा लगा कर कुछ टॉफियां मेरे पास थे तो इस तरह से चिपकी है। तो आप इस तरह से होली में अगर आप अपार्टमेंट या सोसाइटी में रहते हैं, अगर आपके फ्रेंड्स लोग सेलिब्रेट करते हैं तो इस तरह से diy बना करके ऑर्गेनाइजर बना करके आप नीचे इस तरह से ले जा सकते हैं। आपके जो सोसाइटी में बच्चे हैं उस तरह से इसको इस रख दें और बच्चे आपके वहां से इस तरह से टॉफियां वगैरह ले लेंगे। तो इस तरह से बना करके आप घर में या अपने सर्किल में सोसाइटी में ले जाएं तो काफी सुंदर सा ये diy लगता है और बहुत अच्छी ये diy बन जाती है। तो नेक्स्ट diy के लिए यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पे कुछ प्लास्टिक का बॉक्स लिया है और यहाँ पर मैंने यहाँ पर कुछ लिए कपड़े। इस तरह से कपड़े को इस तरह से गम लगा करके चिपका दूंगी और ये मैं बना रही हूँ गिफ्ट हैम्पर। जैसे होली होते हैं ना, किसी के घर हम जाते हैं तो गिफ्ट हैम्पर देते हैं, तो इस तरह से आप देखिए गिफ्ट हैम्पर घर में भी बना करके आप अपने फ्रेंड को गिफ्ट दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ देखिए कपड़े लगाकर चिपका दी है, ऊपर से इस तरह से गम लगा करके कुछ लेस लगा दूंगी। कुछ भी ऑर्गेनाइजर बनाने में अगर आप लेस लगाते हैं तो वो बहुत ही सुंदर लगता है। और होली वाले टाइम में अगर कुछ diy बनाओ और जैसे झंडियां टाइप से कुछ कलरफुल तो वो उससे और भी सुंदर सा लगता है। यहाँ पर मैंने कुछ नीचे भी लेसेस लगा दी है, साइड से भी लगा दी है। और यहाँ पर देखिए ये कॉटन बॉल्स जो होते हैं, I mean इसको पम पम बोलते हैं, तो वो लगा दिया। यहाँ पर मैंने लिए चार्जर वाले जो वायर होते हैं वो खराब हो गए थे, उसको मैंने यहाँ पर देखिए कट कर लूंगी। कट करने के बाद इसका सोच रहे हैं क्या मैं बनाऊंगी, तो यहाँ देखिए इसमें क्या कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने ऊन से इसको फोल्ड कर दूंगी, राउंड राउंड करके इस वायर को मैं यहाँ पर फोल्ड कर दूंगी ताकि ये वायर दिखे ना। पूरी फोल्ड करके यहाँ पर मतलब मेरा बन जाएगा इस तरह से। देखिए उस diy में मुझे काम है तो मैं इस तरह से उनको फोल्ड करके मैं बना रही हूँ। तो ये देखिए diy बहुत ही कम पैसे में, कम समय में आप इस तरह से diy बना करके अपने फ्रेंड को इस तरह से गिफ्ट हैम्पर दे सकते हैं। तो यहाँ देखिए इस तरह से जो मैंने वायर इसको ऊन लगाए थे, तो यहाँ पर देखिए इसका ये मैं हैंडल बना रही हूँ। हैंडल बना करके इसमें गम लगाकर चिपका दिया। यहाँ पर कुछ पम पम बॉल जो होते हैं वो मैंने लगा दिए और यहाँ देखिए मेरा बन के रेडी हो गया ये बॉक्स। तो इस बॉक्स में आप कुछ कलर्स जैसे दे, देना चाहते हैं अपने फ्रेंड्स को या फैमिली मेंबर को, तो कुछ कलर्स रख दें, या तो कुछ ड्राई फ्रूट्स या कुछ जैसे आप कुछ भी गिफ्ट अगर देना चाहते हैं तो टॉफियां वगैरह रख करके आप अपने फ्रेंड या फैमिली मेंबर के घर जा करके इस तरह से गिफ्ट हैम्पर दे सकते हैं। तो बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही कम समय में बनने वाला ये diy है।
नेक्स्ट diy के लिए देखिए ये मेरा ऑलरेडी ये वॉल हैंगिंग है और कलरफुल है, तो कलरफुल चीजों से होली में डेकोरेट करो तो बहुत सुंदर लगता है। बट ये क्या है ना, इसके जो ये पंख हैं सारे निकल रहे हैं और बहुत सारे निकल भी गए और बहुत ही गंदे जैसे अब लगने लगे। बट मैंने उसके क्या किए, पंख निकाल दिए सारा। और इसमें मैंने क्या करूंगी, यहाँ देखिए पेंट वाली जो बॉटल होते हैं मैंने उसमें जो जो खाली थे उसको धो करके अच्छे से साफ कर लिया है। और यहाँ पर मैंने लिया है कुछ कलरफुल ऊन, यहाँ पर रेड येलो एंड ग्रीन लिए हैं। मैंने इस ऊन को एक साइज में, मतलब तीनों को एक साइज में कट कर लिया है। और कट करने के बाद देखिए यहाँ पर ये बॉटल में इस तरह से एक ही साथ में फोल्ड करती जाऊंगी, अलग अलग नहीं करना है, तीनों को एक साथ में ही लेकर के मैं यहाँ पर हॉट गन ग्लू स्टार्टिंग में लगा करके चिपका दिया था। उसके बाद यहाँ देखिए मेरे सारे यहाँ पे बॉटल मैंने इस तरह से कलरफुल ऊन से मैंने इसको फोल्ड कर दिए। अब यहाँ देखिए जो ये वॉल हैंगिंग के जो नीचे जो आ, मतलब जो लेसेस थे उसी में पहले उस ऊन को यहाँ पर क्या किया, मैंने ऊन फिर से ले लिया और पहले उसमें बांध दिया, उसके बाद उसी के साथ मैं यहाँ पर बॉटल में भी मैंने बांध दिया है। तो यहाँ पे मेरी देखिए मैंने उस वॉल हैंगिंग को मैं फेंकना चाहती तो फेंक सकती थी, बट मैंने उसको रीयूज कर लिया। और होली में कुछ कलरफुल चीजों से अपने घर को भी कुछ ऑर्गेनाइज करो ना तो घर बहुत ही सुंदर सा लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इस बॉटल में कुछ आर्टिफिशियल फ्लावर रख दिए हैं छोटू छोटू सा, और ये देखिए मेरा कितना नया सा मेरा वॉल हैंगिंग बन गया है, बहुत ही प्यारा लग रहा है देखने में। अभी तो फिलहाल मैंने इसी तरह से मैंने हैंग कर दी है, अभी मैंने जगह डिसाइड नहीं की है कहाँ पे इसको हैंग करूंगी, बस मैं अभी वीडियो में आपको दिखा रही हूँ कि इस तरह से मैंने देखिए कुछ वॉल हैंगिंग को मैंने किस तरह से रीयूज कर लिया बिल्कुल नए तरीके से। नेक्स्ट diy के लिए मैंने यहाँ पर ली है चूड़ी, क्योंकि हम अपने फ्रेंड्स को देने के लिए गिफ्ट हैम्पर भी बना ली, मेरे घर भी कुछ ऑर्गेनाइजर मैंने वॉल हैंगिंग भी बना ली, तो अपने लिए भी तो कुछ कलरफुल चीजें बनानी है। तो मैंने यहाँ देखिए कुछ पुरानी चूड़ियां ली जिसके स्टोन वगैरह निकल गए थे, खराब हो गए थे। तो यहाँ पर देखिए मैंने गम लगा करके उस पर चिपका दिया और यहाँ देखिए गम लग जाते तो उसको मैंने हटा दिया है। और यहाँ पर टू लेयर में मैंने रेड कलर का ऊन लिया है और इस चूड़ी में दोनों को इस तरह से फोल्ड करते जाऊंगी। बहुत ही आसान है, आप इस तरह से बना करके अपने होली में अपने हाथ को सजाइए और अपने फ्रेंड्स के साथ होली मनाइए, रंगों में रंग जाइए। बहुत ही इजी है, आप अपने पुरानी चूड़ी को यूज करके इस तरह से होली में अपने नए तरीके से इस तरह से चूड़ी को पहन लीजिए, पुरानी चूड़ी को भी आप यूज कर लीजिए। यहाँ देखिए मैंने ऊन को फोल्ड करके इस तरह से लगाकर चिपका दिए थे। और यहाँ पर कुछ मैंने पम पम बॉल बोलते हैं, मैं तो इसको कॉटन बॉल बोलती हूँ। तो इस तरह से ये देखिए कलरफुल इस तरह से बॉल को इस तरह से थोड़े थोड़े डिस्टेंस में डाल करके चिपका दूंगी और ये बहुत ही प्यारा लगता है। इस तरह से आप अपने होली में अपने हाथ को इस तरह से कलरफुल चीजों से सजा दीजिए और इस तरह से पहन करके आप अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ होली खेलिए। तो ये देखिए कितना प्यारा सा बन गया, बिल्कुल नए तरीके से हो गया, बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा है कि मैंने पुरानी चूड़ी का यूज किया है। तो कैसी लग रही है मेरी डेकोरेशन आइडिया जो मैंने ये शेयर की है। तो अगर कोई भी diy आप लोग को अच्छी लगती है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe my channel. और आप सभी लोगों को मेरी तरफ से हैप्पी होली।